स्वागत है, नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल। मैं हूं CA SANKALP KANSTIYA, स्वागत है आपका और एक सेशन में। सो गाइस, अगर आप CA CMA INTER COSTING का एग्जाम देने वाले हैं, then standard costing is going to be one of the most important topic जो एग्जामिनर आपको टेस्ट करेगा, और उसमें भी सबसे इंपॉर्टेंट है ये मटेरियल वाले वेरिएंसेस। तो चलो आओ, क्यों ना इसको एकदम डिटेल में प्रॉपरली समझा जाए। फॉर्मूलाज को मैं फटाफट डिराइव करवा दूंगा सो that आपको लर्न करने की जरूरत ना पड़े, ऑटोमेटिकली आप खुद भी वो फॉर्मूला वर्कआउट कर सकते हो। दूसरा, मैं एक या दो सम्स सॉल्व करवाने का ट्राई करूंगा so that again we are very very clear. Logic एकदम ओपन रखना, एक बुक और पेन साथ में ले लो so that we can get started. But उसके पहले विदाउट फेल वीडियो को लाइक कर दो और सब्सक्राइब कर दो विद नोटिफिकेशन बेल आइकन को क्लिक करके, because आपके इंटर और फाइनल से कनेक्टेड काफी सारे वीडियोस आएंगे जो आपको पास करवाने में बहुत ज्यादा हेल्पफुल होंगे। So definitely you want to stay subscribed and notified of the new things that are going to come for you. Also share it with your, uh, friends and colleagues so that they may also benefit for the same. तो चलो स्टार्ट करते हैं। और आपको अगर कोई स्पेसिफिक, uh, uh, कंटेंट चाहिए, कोई स्पेसिफिक कॉन्सेप्ट चाहिए तो आप कमेंट्स में बता सकते हैं, will definitely work out something for you. तो आओ स्टार्ट कर रहे हैं अपन लोग। सबसे पहले मटेरियल रिलेटेड वेरिएंसेस, एंड यहाँ पे आ जाता है अपना डायरेक्ट मटेरियल वेरिएंस। अब यहाँ पे जब अपन मटेरियल की बात करते हैं, it is the input, it is basically the raw material which is used. For example, अगर ये कैलकुलेटर बनाना है तो ये कैलकुलेटर बनाने के लिए जो प्लास्टिक यूज हुआ है, that is the material that we are speaking of. अगर अपने को ये बॉटल दिख रही है, बॉटल में ये जो स्टील यूज हुआ है, this is the raw material that we are speaking of. तो यहाँ पे याद रखना, एक होता है इनपुट, एक होता है आउटपुट। ये जो कैलकुलेटर है वो आउटपुट है, बट ये कैलकुलेटर को बनाने के लिए जो ये प्लास्टिक यूज हुआ है, जो ये रॉ मटेरियल यूज हुआ है, वो क्या है बेटा? वो है इनपुट, और वो अपना फिलहाल डायरेक्ट मटेरियल का क्वांटिटी है। सो, सबसे पहले अपने को समझ में आ गया डायरेक्ट मटेरियल क्या होता है। तो कोई भी प्रोडक्ट बनाने के लिए अगर मैं ये रॉ मटेरियल यूज कर रहा हूं, then that is my direct material. अब से फॉर एग्जांपल एक कैलकुलेटर बनाना है मेरे को तो 10 किलो रॉ मटेरियल या 10 किलो प्लास्टिक चाहिए। वैसे ही अगर मेरे को 10 कैलकुलेटर बनाना है तो कैन I से 100 किलो मेरे को प्लास्टिक की जरूरत लग सकती है, and 10, right? So that basically is my direct material which varies with the units produced. So अगर मैं 10 कैलकुलेटर बना, एक कैलकुलेटर के लिए अगर मेरा 10 किलो रॉ मटेरियल जा रहा है तो 10 कैलकुलेटर के लिए मेरा 100 किलो का रॉ मटेरियल जाएगा। और अगर मेरा 100 किलो का रॉ मटेरियल जाता है then it is varying as per the production.
सो सो अब इसमें रिस्पॉन्सिबिलिटी किसका होता है? So there are two kind of responsibility managers. एक होता है मेरा परचेज मैनेजर, दूसरा होता है मेरा प्रोडक्शन मैनेजर। एक होता है मेरा परचेज मैनेजर, दूसरा होता है मेरा प्रोडक्शन मैनेजर। परचेज मैनेजर का काम क्या होता है? रॉ मटेरियल को बाहर जाके परचेज करना। प्रोडक्शन मैनेजर का काम क्या होता है? जो भी यूनिट्स प्रोड्यूस हो रहे हैं उसके लिए जो रॉ मटेरियल यूज होना है वो मेरे प्रोडक्शन मैनेजर का काम होता है। सो ये जानना बहुत जरूरी है, because जब आगे मैं ये वेरिएंसेस को करूँगा at that point in time I should know the variations. So again I am telling you कि अगर ये यूनिट मैं बना रहा हूँ तो इसमें अगर ये जो आपको रॉ मटेरियल बाहर का दिख रहा है ना, वो किसका रिस्पॉन्सिबिलिटी है? उसको लाने का रिस्पॉन्सिबिलिटी है परचेज मैनेजर का। और इसमें कितना कंज्यूम होगा, एक रॉ मटेरियल बनाने के, एक, एक कैलकुलेटर बनाने के लिए 10 किलो कंज्यूम होना चाहिए, वो कौन डिसाइड करेगा? Production manager. तो दस, 10 कैलकुलेटर बनाने के लिए सौ किलोमीटर, 100 किलोग्राम यूज होना चाहिए, वो कौन डिसाइड करेगा? अपना प्रोडक्शन मैनेजर। Clear everyone? चलो तो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले वेरिएंस के साथ, and that basically is called as material cost variance. Material cost variance का मतलब क्या होता है? Standard material cost minus actual material cost. एक यूनिट बनाने के लिए, एक यूनिट बनाने के लिए कितना स्टैंडर्ड मटेरियल कॉस्ट लगने वाला है? सो बोलो कितना स्टैंडर्ड मटेरियल कॉस्ट लगने वाला है? तो मैं आपको इसका एक सिंपल जवाब देता हूँ कि भाई जितना भी क्वांटिटी मैं बनाऊँगा, रियल में जितना भी क्वांटिटी बनाऊँगा, एक क्वांटिटी बनाने के लिए मेरा कितना रॉ मटेरियल है, multiply by the number of units, multiply by the number of units. Let's, let's try and understand with an example. तो समझो यहाँ पे मेरे पास 100 कैलकुलेटर का अगर डिमांड आता है, मेरे पास 100 कैलकुलेटर का डिमांड आता है, ठीक है, मेरे को पता है, मैं सीधा प्रोडक्शन मैनेजर को कॉल करके पूछूँगा भाई मेरे को 100 कैलकुलेटर बनाना है, एक कैलकुलेटर बनाने के लिए 10 किलो रॉ मटेरियल यूज होता है, बराबर है। तो अगर मेरे को, अगर मेरे को 100 कैलकुलेटर्स बनाना है, देन इन दैट केस 1000 किलोग्राम रॉ मटेरियल यूज होना चाहिए आइडियली, बराबर है। इसको बोलते हैं स्टैंडर्ड रॉ मटेरियल या इसको बोलते हैं स्टैंडर्ड क्वांटिटी। देखो आइडियली तो ये स्टैंडर्ड रॉ मटेरियल कितना यूज होना चाहिए था, but this is also called as standard quantity of raw material. Clear everyone? भाई एक कैलकुलेटर के लिए 10 किलो हो रहा है तो 100 कैलकुलेटर के लिए आइडियली 1000 किलो रॉ मटेरियल यूज होना चाहिए। तो इसको बोलते हैं प्यार से 1000 1000 standard quantity of raw material. Clear है? अब ध्यान से समझना मेरी बात को। समझो मैंने 100 कैलकुलेटर के जगह पे 125 कैलकुलेटर बनाया। समझो मैंने 100 कैलकुलेटर के जगह पे 125 कैलकुलेटर बनाया, तो ऐसे सिचुएशन में क्या होगा ये आपको मेरे को बताना है। तो देखो, एक कैलकुलेटर के लिए 10 किलोग्राम रॉ मटेरियल प्लास्टिक, तो आइडियली 125 कैलकुलेटर के लिए करेक्ट 1250 kilogram of raw material will be used. तो ये क्या हुआ 1250, करेक्ट, ये हुआ standard quantity of raw material. समझ में आ गया आपको? तो भाई कितना रॉ मटेरियल मेरा यूज होना चाहिए, standard quantity of raw material कितना होना चाहिए, 1250 केजी। एक रॉ मटेरियल को परचेज करने का मेरे को पता है कि स्टैंडर्ड कॉस्ट कितना लगता है। स्टैंडर्ड कॉस्ट पर रॉ मटेरियल मेरा लगता है से रुपीज फिफ्टी पर केजी। मेरा एक रॉ मटेरियल के लिए स्टैंडर्ड कॉस्ट कितना लगता है, रुपीज फिफ्टी पर केजी। सो आइडियली 125 कैलकुलेटर्स के लिए क्या हो रहा है, 125 कैलकुलेटर्स के लिए मैं 125 केजी किलोग्राम यूज कर रहा हूं, और एक किलोग्राम का कितना है मेरा यहाँ पे 50 पर किलोग्राम, रुपीज 50 पर किलोग्राम। इसका मतलब कितना हुआ 1250 into fifty and this is rupees 62,500। ये 62,500 क्या हुआ मेरा standard cost of raw material, बराबर। तो भाई मेरे 125 कैलकुलेटर्स के लिए मुझे कितना रॉ मटेरियल कंज्यूम करना पड़ेगा, 1250 केजी। एक रॉ मटेरियल का कितना है 50 पर केजी। तो total standard cost of raw material direct material कितना हो गया 62,500। इसको मैं कंपेयर करूंगा किसके साथ, इसको मैं कंपेयर करूंगा एक्चुअल्स के साथ। अब मैं देखूंगा कि यार 125 कैलकुलेटर के लिए आइडियली तो 1250 KG of raw material use होना चाहिए था। एक रॉ मटेरियल का है 50 पर केजी, बट मैं नोट कर, तो मेरा टोटल हो गया 62,500। पर गाइस मैं क्या नोट कर रहा हूं पता है क्या आप लोगों को, कि भाई एक्चुअल में ये, ये तो मेरा स्टैंडर्ड हुआ, हेलो ये तो मेरा स्टैंडर्ड हुआ, बट भाई मैं देख रहा हूं कि एक्चुअल्स में क्या हो रहा है, 12500 के जगह पे 1300 केजी रॉ मटेरियल यूज हो गया और एक रॉ मटेरियल का कॉस्ट आ रहा है मेरा 51। तो आप मुझे बताओ टोटल कॉस्ट कितना हो गया, 1300 into 51 and that is rupees 66,300 and that is rupees 66,300। So total 62,500 का मेरा standard cost minus actual cost of material कितना आया, minus standard sorry actual cost to standard cost of material minus actual cost of material कितना आया मेरा? 66,300। तो मेरा कॉस्ट कितना लगना चाहिए था? 62,500 लगा कितना? 66,300। इसका मतलब क्या हुआ? 3,800 ज्यादा लगा। This will be called as 3,000 adverse, this will be called as 3,000 adverse. ए समझी गुडू एवरीबॉडी, क्लियर हो गया आप लोगों को? इसमें किसी को कोई भी शक? एकदम मस्त में स्मूथली हो गया। बहुत इंपॉर्टेंट है बिकॉज इसी के ऊपर आगे के वेरिएंसेस बेस्ड है, ध्यान रखना। सो, मेरा पहला फॉर्मूला इसी के साथ हो गया है, स्टैंडर्ड मटेरियल कॉस्ट बराबर है minus actual material cost S Q into S R minus A Q into A R. एक यूनिट बनाने के लिए कितना रॉ मटेरियल लगना चाहिए था और कितना एक्चुअल में कितना उसके लिए मेरे को कॉस्ट लगना चाहिए था एक रॉ मटेरियल के पीछे, माइनस एक्चुअल क्वांटिटी कितना लगा, वही उतने ही उतने ही यूनिट्स बनाने के लिए कितना रॉ मटेरियल लगा और उसके लिए कितना रेट था। Yes, standard quantity of input for actual output. So देखो यहाँ पे आप लोग को थोड़ा कंफ्यूजन हो सकता है कि स्टैंडर्ड क्वांटिटी ऑफ इनपुट तो समझा, इनपुट मतलब raw material for actual output, बराबर ना भाई। यहाँ पे मैं क्या कंपेयर कर रहा हूं, 125 कैलकुलेटर स्टैंडर्ड और 125 कैलकुलेटर एक्चुअल। भाई दोनों कंपेरेबल कब होगा? जब मेरा दोनों का स्टैंडर्ड और एक्चुअल का जो आउटपुट है वो सेम हो। अभी समझो ना, मैं आपको बोलता हूं कि मेरा 100 कैलकुलेटर का कॉस्ट हो रहा है, स्टैंडर्ड कॉस्ट हो रहा है 1000 केजी एट द रेट 50 पर केजी, मेरा हो रहा है रुपीज 50,000, ठीक है। अब मैं क्या ये 50,000 को ये 66,300 के साथ कंपेयर कर सकता हूं क्या? द आंसर इज नो, क्योंकि 50,000 जो है वो 100 कैलकुलेटर का कॉस्ट है, जबकि, जबकि हम लोग 100 नहीं, रियल में 125 किलो, अ, 125 कैलकुलेटर्स बनाए। तो मेरा ये जो 66,300 है ये 125 कैलकुलेटर का कॉस्ट है और मैं 50,100 कैलकुलेटर का कॉस्ट लूंगा तो वो दोनों कॉस्ट तो कंपेरेबल ही नहीं है। हाँ, आज मेरा ये वाला जो स्टैंडर्ड कॉस्ट है 125 के लिए 62,500 एंड मेरा जो ये 125 कैलकुलेटर के लिए एक्चुअल कॉस्ट 66,300 है, अब ये दोनों कंपेरेबल है। क्या 62,500 एंड 66,300 दोनों कंपेरेबल है? क्यों? क्योंकि दोनों 125 कैलकुलेटर्स के लिए। तो 125 कैलकुलेटर्स क्या है? Actual production. तो एक्चुअल प्रोडक्शन के लिए कितना इनपुट कॉस्ट लगना चाहिए, स्टैंडर्ड कॉस्ट बोलते हैं जिसको, एंड एक्चुअल कॉस्ट कितना लगा है इनपुट का। समझा? बेस सेटर है ये, एकदम एकदम इंपॉर्टेंट। अब बाकी सब चीजें एकदम फटाफट हो जाएगी, आपको अभी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। आओ अब इधर ही मैं करवा दूंगा तो भी हो जाएगा, समझ में आ जाएगा। नेक्स्ट है मेरा मटेरियल प्राइस वेरिएंस। तो प्राइस से तो समझ में आता है, रेट की बात चल रही है। आप मुझे बताओ यहाँ पे अब मुझे बताओ मेरा स्टैंडर्ड रेट क्या था? तो मेरा स्टैंडर्ड रेट था 50 पर किलो। मेरा एक्चुअल रेट कितना आया? कहना इसे मेरा एक्चुअल रेट आया है 51 पर किलो। तो कहना इसे एक पर किलो मैंने ज्यादा दिया, मल्टीप्लाई बाय करना है एक्चुअल क्वांटिटी विच इज 1300 केजी, क्योंकि मैं उतना लेकर आया हूं। समझ रहे हो आप लोग? सो यहाँ पे standard rate minus actual rate into actual quantity of input. और एक इसका रीजनिंग है कि भाई जो परचेज मैनेजर है, मटेरियल, ये देखो, ये, ये, ये इसके लिए कौन रिस्पॉन्सिबल है आपको पता है? इसके लिए रिस्पॉन्सिबल है परचेज मैनेजर, क्योंकि परचेज मैनेजर को बाहर जाके लेकर आना है। तो जब वो बाहर जाके लेकर आता है ना कोई भी चीज, तो एक्चुअल के साथ उसको मल्टीप्लाई करते हैं। एंड मेरा दूसरा है मटेरियल यूसेज वेरिएंस। यूसेज वेरिएंस क्या बोलता है? स्टैंडर्ड क्वांटिटी ऑफ इनपुट, कितना स्टैंडर्ड क्वांटिटी ऑफ इनपुट लगना चाहिए था सर? 1250 माइनस एक्चुअल क्वांटिटी कितना लगा सर? 1300। तो जो सोचा था उससे ज्यादा खर्चा हुआ, तो यहाँ पे आ गया वो चीज एडवर्स। जो सोचा था उससे ज्यादा क्वांटिटी कंज्यूम किया, ये आ गया एडवर्स इनटू स्टैंडर्ड रेट। ऐसा सोचने का कि जो मेरा प्रोडक्शन मैनेजर है वो तो फैक्ट्री के अंदर ही काम कर रहा है, अगर वो फैक्ट्री के अंदर ही काम कर रहा है तो फैक्ट्री के अंदर ही उसका स्टैंडर्ड रेट लगेगा and therefore it is adverse. बाकी इसका डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन चाहिए तो आप मेरा डिटेल्ड वीडियो देख सकते हो, जो मैं आप लोग को नीचे कमेंट में लिंक पे दे दूंगा, and you can see. Sir हमारे को ये नोट्स चाहिए तो, तो मेरा टेलीग्राम चैनल के ऊपर मैं ये नोट शेयर कर दूंगा। आपको खाली नीचे कमेंट्स पे टेलीग्राम चैनल पे क्लिक करना है and you will get the notes. बाकी अगर आपको, अ, कॉस्टिंग या फाइनेंशियल मैनेजमेंट इंटर से रिलेटेड कोई भी, अ, आपको लेक्चर चाहिए, फास्ट ट्रैक हो गया, रेगुलर हो गया, you can definitely visit our website and you can purchase them, not a problem. आ जाओ, तो अब क्या बोल रहा था मैं? हाँ, सो, अ, यूजेज, मटेरियल यूजेज वेरिएंस ये क्वांटिटी से रिलेटेड है। तो यूजेज क्या बोलता है भाई, कितना यूजेज होना चाहिए था, standard quantity of input for actual output, कितना कंजम्पशन होना चाहिए था माइनस एक्चुअल में कितना कंजम्पशन हुआ है। अगर ज्यादा हुआ है तो ज्यादा कॉस्ट लगेगा, तो बेसिकली ये एडवर्स हो जाएगा इनटू स्टैंडर्ड रेट। और प्राइस अगर ज्यादा कॉस्ट लगा है, ज्यादा पर क्वांटिटी ज्यादा लगा है तो उतना मेरे को एक्स्ट्रा देना पड़ेगा, तो भी एडवर्स हो जाएगा। और अगर कम हुआ दोनों में तो उतना मेरा फेवरेबल हो जाएगा। क्लियर एवरीबॉडी? डन। अब इसी यूजेज वेरिएंस को फर्दर सब डिवाइड किया है into sub usage variance and mix variance. तो कैसे इसको डिराइव करना है तो ध्यान से देखना, मैंने एकदम मस्त आइडिया दिया है। सुनो, मैं ये आइडिया इधर तुम लोगों को डिराइव करके बताता हूं, तो सुनना। देखो, मटेरियल यूजेज वेरिएंस का दो डिवीजन होता है। हेलो, मटेरियल यूजेज वेरिएंस का दो डिवीजन होता है, एक होता है सब यूजेज और दूसरा होता है मटेरियल मिक्स। एक होता है सब यूजेज और दूसरा होता है मटेरियल मिक्स वेरिएंस। अच्छा, सब यूजेज क्या होता है बेटा?
इधर देखो, ध्यान दो थोड़ा। हाँ, सब यूजेज वेरिएंस क्या होता है? सो, चलो ठीक है, मैं उसका फॉर्मूला डिराइव करवाता हूं, बट उसके पहले material usage is divided into two parts, sub usage and mix. Sub usage and mix, इसको प्यार से यील्ड वेरिएंस भी बोलते हैं। अभी देखना इसका शॉर्टकट फॉर्मूला कैसे मैं निकालता हूं। मुझे बताओ, मटेरियल यूजेज वेरिएंस के दो बच्चे हैं, कौन है वो दो बच्चे? एक है मटेरियल सब यूजेज वेरिएंस और दूसरा है मटेरियल, अ, मिक्स वेरिएंस, दूसरा है मटेरियल मिक्स वेरिएंस। ये दो बच्चे हैं। अब मटेरियल यूजेज को ध्यान से देखना, वो क्या होता है? Standard quantity minus actual quantity into standard rate, बराबर है। अब इसी को मैं और थोड़ा सा स्प्लिट कर रहा हूं, सुनो, can I write five minus seven, चलो फाइव माइनस थ्री कितना होता है? टू। क्या ये फाइव माइनस थ्री को मैं ऐसे लिख सकता हूं क्या? Five minus seven plus seven minus three is equal to two. बोलो ना, क्या मैं ऐसे लिख सकता हूं? The answer is yes भाई, माइनस सेवन प्लस सेवन तो कैंसिल ही हो रहा है, तो बचा क्या? Five minus three is equal to two. तो बिंदास लिख सकते हो सर। वापस से मैं बोलता हूं, अगर से क्या मैं ऐसे, अ, four minus one is equal to three को four minus nine plus nine minus one is equal to three ऐसे लिख सकता हूं? हाँ, क्योंकि ये तो कट ही हो रहा है। अब ध्यान से समझना, क्या मैं फिर S Q minus A Q को S Q minus S M Q plus S M Q minus A Q into S R ऐसे लिख सकता हूं क्या? खाली मैंने क्या किया यहां पे, minus S M Q plus S M Q बीच में ऐड कर दिया S Q minus A Q के। देखो सब यूजेज और मटेरियल मिक्स किसका बच्चा है? मटेरियल यूजेज का। तो पहले मटेरियल यूजेज जो पेरेंट है उसका फॉर्मूला लिख लो, S Q minus A Q into S R, which is further subdivided into sub usage and material mix variance, बराबर। अब यहां पे मैंने क्या कर दिया, minus S M Q and plus S M Q कर दिया, माइनस एस एम क्यू और प्लस एस एम क्यू कर दिया। एस एम क्यू क्या होता है समझाता हूं, don't worry. तो अब मैं क्या कर लूंगा, ये वाला जो है वो सब यूजेज को दे दूंगा, मतलब S Q minus S M Q into standard rate मेरा सब यूजेज बन गया, एंड ये वाला जो पार्ट है which is S M Q minus A Q into S R, ये मेरा मिक्स वेरिएंस बन गया। यस, यही फॉर्मूला है जी हाँ, समझे। अब इसमें लास्ट चीज जो आपकी बची है वो है सर ये एस एम क्यू क्या होता है, ये एस एम क्यू क्या होता है? तो एस एम क्यू क्या होता है? S M Q is standard mix quantity. Standard mix quantity का मतलब होता है टोटल of actual quantity in standard ratio. और अभी अपन लोग जो सम करेंगे उसमें ये सेम चीज देख लेंगे, उसमें ये सेम चीज देख लेंगे, don't worry. So standard mix quantity can be written as total of actual quantity in standard ratio. So इसको सम के थ्रू देखेंगे तब थोड़ा और क्लैरिटी आ जाएगा। इसी के साथ मेरे मटेरियल के सारे वेरिएंसेस कंप्लीट होते हैं देखते ही देखते। मैं चाहूंगा कि एक बार मैं वापस से सारे के सारे वेरिएंसेस लिख के आप लोगों को क्लैरिटी दे दूं। सबसे पहला है मटेरियल कॉस्ट वेरिएंस, जो आप लोगों को यहाँ पे दिख ही जाएगा। आपके पास तो ये शीट है, ये नोट है, नहीं है टेलीग्राम के ऊपर क्लिक करो, पीडीएफ आपको मिल जाएगा, मैजिक बुक ले लो और अच्छी तरह से पूरा बुक ही मिल जाएगा, टेंशन ही खत्म। तो material variance can be first से बोलेंगे अपन that what is material variance divided into. सबसे पहला क्या है, material cost variance, which is standard material cost minus actual material cost. अच्छा, सेकंड स्टैंडर्ड मटेरियल कॉस्ट क्या है, standard quantity into standard rate. And actual material cost क्या है, actual quantity into actual rate. Standard quantity into standard rate minus actual quantity into actual rate. अब इसको मैं फर्दर सब डिवाइड कर दूंगा, अब इसको मैं फर्दर सब डिवाइड कर दूंगा किसमें, तो देखो स्टैंडर्ड मटेरियल कॉस्ट क्या था अभी कि भाई कितना standard quantity of raw material use होना चाहिए इनटू कितना स्टैंडर्ड रेट है। एक्चुअल मटेरियल कॉस्ट क्या है, कितना एक्चुअल मटेरियल क्वांटिटी यूज होना हुआ इनटू एक्चुअल रेट क्या है। इसको दो पार्ट में डिवाइड किया, material price variance, material usage variance. Material price variance क्या है, प्राइस से related, standard rate minus actual rate into याद रखने का एक्चुअल क्वांटिटी, प्राइस में एक्चुअल आता है। And material usage variance, standard quantity minus actual quantity into standard rate. समझ में आ गया एवरीवन? अब इस मटेरियल यूजेज वेरिएंस को दो पार्ट में और डिवाइड किया है, material sub usage variance and material mix variance. Material sub usage variance क्या होता है, वेरी सिंपल। अपने को क्या करने का, S Q minus S M Q plus S M Q minus A Q. इसमें से ये वाला पार्ट उठा लो पहले, तो इधर आ जाएगा, इधर आ जाएगा S Q minus S M Q into standard rate. And material mix में आप लोग क्या करोगे, S M Q minus A Q into standard rate. ए समझ गए एवरीबॉडी?
हो गया मेरे सारे के सारे मटेरियल वेरिएंसेस। अब मेरे को इनसे रिलेटेड सम सॉल्व करना है and easily I will be able to crack all of them. ठीक है, again I am telling you, usage दो में डिवाइड होता है, सब यूजेज और मिक्स। यूजेज मेन क्या है? Standard quantity minus actual quantity. उसमें खाली एक minus S M Q plus S M Q करना है। एस एम क्यू क्या है? Total of actual quantity in standard ratio. वो सम से समझेगा, दो मिनट रुक जाना। बाकी माइनस एस एम क्यू क्या, प्लस एस एम क्यू क्या, इधर माइनस और इधर वो, अरे ये इधर, ये देखो इधर, इधर माइनस एस एम क्यू इधर आ गया, ये plus S M Q minus A Q इधर आ गया, into standard rate. Are we clear everybody? समझ में आ गई है बातें आपको? Perfect, done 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 done. अब आ रहे हैं अपन लोग इसके सम के ऊपर, and once that is done समझ लो आपका ये पूरा का पूरा concept of material cost variance done. तो मैं इन सो ये रहा आईसीएआई के मॉड्यूल का क्वेश्चन। जी हाँ, आपको ये क्वेश्चन मॉड्यूल में मिल जाएगा। सर कहाँ पे मिलेगा तो आप देख सकते हैं प्रैक्टिकल प्रॉब्लम जहाँ पे आईसीएआई स्टार्ट कर रहा है स्टैंडर्ड कॉस्टिंग के, बस उधर ही मिल जाएगा। The standard mix to produce one unit of a product is as follows, material X, material Y and material Z. तो यहाँ पे उन्होंने एक नहीं, दो नहीं, जी हाँ तीन, तीन यूनिट्स दिए हैं। During the month of April ten units were actually produced. तो अभी सुनो, उन्होंने यहाँ पे बोला है the material standard mix to produce one unit, but actually में टेन यूनिट्स प्रोड्यूस हुआ है। तो कहना है इसे वन यूनिट और टेन यूनिट्स तो कंपेरेबल नहीं है, तो अपने को इसको भी क्या करना पड़ेगा, टेन यूनिट्स में कन्वर्ट करना पड़ेगा। Well, actually produced and consumption was as follows, material X, material Y and material Z का भी वो लोग ने दे दिया है। सो, फटाफट अपने को कभी भी ऐसा सम सॉल्व करना हुआ तो क्या करने का, आउट टेबल बनाते हैं। जो टेबल है ना वो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है ये स्टैंडर्ड कॉस्टिंग में। तो सुनो, मेरे पास है एक्चुअल्स का इंफॉर्मेशन और उन्होंने बोला है कि एक्चुअल्स में दस यूनिट्स बना है। मेरे पास है यहाँ पे स्टैंडर्ड का इंफॉर्मेशन, ये मेरे पास यहाँ पे दस यूनिट का बनाना पड़ेगा। दिया एक यूनिट का, हेलो, दिया एक यूनिट का है, पर मेरे को तो दस यूनिट का बनाना पड़ेगा, बराबर है। तीन, अभी यहाँ पे अगर तुम लोग नोट करोगे तो देखो तीन यूनिट है मेरे पास। कौन से तीन यूनिट है? एक्स वाई जी। सो यहाँ पे मैं लिख दूंगा भाई एक्स है, वाई है, जी है। एक का मैं आप लोगों को हल्के दिखाता हूं कि भाई देखो एक यूनिट के लिए अगर मेरा सिक्सटी रॉ मटेरियल यूज हो रहा है, बराबर है, सिक्सटी रॉ मटेरियल यूज हो रहा है, तो दस यूनिट के लिए कितना होगा? तो कहना इसे सिक्स हंड्रेड रॉ मटेरियल या एज अ बैलेंसिंग फिगर मिल जाएगा। अब because ये वन और टेन है तो कैलकुलेट करना बहुत इजी है, अपने को पता है सिक्सटी का सिक्स हंड्रेड, बट सिर्फ एक बात बता रहा हूं कि भाई अगर फ्यूचर में हुआ तो अपने को ऐसे कैलकुलेशंस आना चाहिए। सो this will become six hundred. अच्छा रेट क्या है? रेट, रेट है फिफ्टीन, सो इधर मैं लिख दूंगा fifteen. So six hundred into fifteen and this is 9,000। समझ गए? समझ गए सर। अच्छा वाई क्या है? 80 20 1600, बट ये 80 की जगह पे क्या आ जाएगा? Correct, it will be 820 and this will be 16,000। And last है 125, तो 100 के जगह आ जाएगा 1025 and this will become 25,000। समझ गए एवरीबॉडी? चलो क्लियर हो गया, हो गया सर। अब एक्चुअल्स का भी इंफॉर्मेशन दिया हुआ है, तो चलो आओ एक्चुअल्स का भी इंफॉर्मेशन लिख लेते हैं। एक्चुअल्स का तो ज्यों का त्यों जो इंफॉर्मेशन है वही लिख लेंगे एज इट इज, बराबर है। देखो अभी एक्चुअल्स का क्या इंफो है, 640 950, सो 640 950 एंड थर्ड इंफो है 870, थर्ड इंफो है 870। अच्छा रेट भी दिया हुआ है, रेट कितना दिया हुआ है देखो जरा, रेट दिया हुआ है 17.5 18 एंड ये अमाउंट भी दिया हुआ है, वाह, 17.5 एंड 18, अ, अमाउंट दिया हुआ है 11,200 17,100, 11,200 एंड 17,100 एंड लास्ट है मेरा 870 at 27.5, at 27.5 which is 23925, which is 23925. So आप मेरे को बताओ टोटल कितना आता है। सो 11,200 प्लस 17,100 प्लस 23925, ये हो जाता है 52,225 and total of this will become 9,000 plus 16,000 plus 25,000 and this is 50,000. अब अगर मेरे को मटेरियल कॉस्ट और standard material cost, usage variance, price variance सब निकालना है, so it will become very very easy. तो सबसे पहला आता है मेरा स्टैंडर्ड कॉस्ट वेरिएंस, सबसे पहला आता है मेरा स्टैंडर्ड कॉस्ट वेरिएंस। तो स्टैंडर्ड कॉस्ट वेरिएंस में क्या है? So standard material cost 50,000, actual material cost 52,225, तो कैन आई से 2,225, ज्यादा लग गया कॉस्ट, तो ये क्या हो जाएगा? एडवर्स। समझ में आ रहा है? अच्छा, इसके बाद में अपन लोग ने इसको दो पार्ट में डिवाइड किया था, इसके बाद में इसको अपन लोग ने दो पार्ट में डिवाइड किया था, एक मटेरियल प्राइस वेरिएंस, एक मटेरियल यूजेज वेरिएंस, बराबर है। एक मैं आपको करके दिखाता हूं। तो समझो प्राइस वेरिएंस लेते हैं, तो इसका रेट कितना है 15, इसका रेट कितना है 17.5, तो मेरे को आइडियली एक किलो 15 रुपए में मिलना चाहिए था, बट 17.5 में मिल रहा है, तो ज्यादा पैसा देना पड़ रहा है, तो अच्छी बात के बुरी बात? बुरी बात। तो ये क्या हो जाएगा? Adverse. Multiply by always remember actual quantity. So rate में हमेशा याद रखने का प्राइस वेरिएंसेस में स्टैंडर्ड, uh, रेट 15 minus actual rate into actual quantity. Actual quantity कितना है? एक्चुअल क्वांटिटी है 640। सो 15 माइनस 17.5 into 640 and this is 1600, and this is 1600। Favourable की एडवर्स?
एडवर्स। क्यों बताया आपको कि ज्यादा खर्चा हो गया। अब यूजेज वेरिएंस, चलो ये भी बहुत इजी हो जाएगा। चलो यूजेज वेरिएंस अपन लोग वाई का निकालते हैं। अब वाई का यूजेज वेरिएंस मतलब देखो 800 क्वांटिटी कंज्यूम होना चाहिए था, बट उसके जगह तू 950 क्वांटिटी कंज्यूम किया। क्या कर रहा है यार, 800 क्वांटिटी में 10 यूनिट बन जाना चाहिए था, बट तुमने 950 क्वांटिटी कंज्यूम किया, क्योंकि ज्यादा कंज्यूम करेगा तो ज्यादा खर्चा होगा, तो ये भी हो गया एडवर्स। तो यहाँ पे भी समझो मैं वाई का कैलकुलेट करता हूं तो मैं बोलूंगा 800 माइनस 950, तो ये एडवर्स। एडवर्स माइनस या प्लस से नहीं निकालते, एडवर्स लॉजिकली निकालते हैं। कितना रेट लगना चाहिए था, कितना रेट लगा, ज्यादा रेट लगा एडवर्स, कितना कंजम्पशन होना चाहिए था, ज्यादा कंजम्पशन हुआ adverse, into standard rate which is 15। So यहाँ पे 150 इंटू 15 कितना हो जाएगा, it will become 2250 adverse. अभी clear everybody? So material usage समझ में आया? सॉरी कितना है इसका, ओ 20 है, 20 है स्टैंडर्ड रेट, सॉरी सॉरी इसका स्टैंडर्ड रेट कितना है, 20 है। So this will become 3000 adverse. समझ में आ गया अपने को? समझ में आ गया सर। अब ये मटेरियल यूजेज वेरिएंस को फर्दर सब डिवाइड कर देंगे अपन लोग, ठीक है। अब अपन लोग ने वाई का निकाला है तो वाई का ही कंटिन्यू करते हैं, देखना मजा आएगा अभी आपको ये, अ, अ, सब यूजेज और मिक्स वेरिएंस करने में। सो ये है मेरा 3000 एडवर्स आ गया material usage, this will be further sub divided into, ठीक है। अब ये मैं करूं उसके पहले मेरा फॉर्मूला पहले मैं लिख लेता हूं भाई, standard quantity minus actual quantity करता हूं, बट अपने को पता है अपन क्या करते हैं यहाँ पे plus S M Q minus S M Q, sorry minus S M Q करते हैं अपन, हाँ, minus S M Q and plus S M Q, बराबर है। और अब ये आपका बन जाता है क्या, S Q minus S M Q बन जाता है material usage variance, and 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 S M Q minus A Q, S M Q minus A Q बन जाता है आपका मटेरियल मिक्स वेरिएंस, बराबर है। ये मटेरियल यील्ड वेरिएंस या मटेरियल सब यूजेज वेरिएंस भी बोलते हैं इसको, मटेरियल सब यूजेज वेरिएंस भी बोलते हैं इसको, और मटेरियल मिक्स वेरिएंस। अब अगर, अगर अपन लोग ध्यान से अगर इसको कंटिन्यू करते हैं तो see what happens, standard quantity minus standard mix quantity. अब सर स्टैंडर्ड मिक्स क्वांटिटी कैसे कैलकुलेट करना है वो तो बताओ, आ जाओ ये जादू देखने के लिए। स्टैंडर्ड मिक्स क्वांटिटी क्या होता है, total of actual in standard ratio. बोलो मेरे साथ, या मैं बोल रहा हूं कमेंट पे लिख के बताओ, total of actual in standard ratio comment पे लिख दो, कभी जिंदगी में नहीं बोलोगे, मैं आपको बता रहा हूं। Total of actual in standard ratio, so total of actual, actual का टोटल करो कितना आता है 640, total of actual quantity, quantity की बात चल रही है, 640 प्लस 950 प्लस 870 कितना आता है 2460।
2460 in actual ratio six is to eight is to ten. So six is to eight is to ten, तो six plus eight fourteen plus ten twenty four, तो two four six zero, two four six zero divide by twenty four into six, तो यहाँ पे आ जाता है मेरा 615। क्या दिख रहा है आप लोगों को यहाँ पे? 615। कैसे किया सर, कैसे किया, बताओ ना, बताओ ना। अब भी बताता हूं, अभी बताता हूं। देखो total of actual quantity in standard ratio, total of actual quantity कितना आया? देखो यहाँ पे आया 2460, ये एज इट इज लिख दो, एज इट इज यहाँ पे लिख दो 2460। सो 2460 in standard ratio, standard ratio क्या है देखो, 600 is to 800 is to 1000, so 6 is to 8 is to 10, so 2460 in the ratio of 6 is to 8 is to 10। तो कितना आया 2460 डिवाइड बाय 24 इंटू 6 किया हम लोग ने तो 615 आया। वापस से 2460 डिवाइड बाय 24 इंटू 8 किया तो आया 820, इधर आ जाएगा 820, बचा कितना तो 2460 डिवाइड बाय वापस से 24 इंटू 10 करेंगे तो आ जाएगा 1025। हो गया अब ये सम कंप्लीट। अब समझो Z का, समझो आपको Z का S, अ, मटेरियल यील्ड वेरिएंस निकालना है, तो आप क्या करोगे, standard quantity minus standard mix quantity. Standard quantity है 1000, स्टैंडर्ड मिक्स क्वांटिटी कितना है 1025 into standard rate. Standard rate कितना है Z का 25, सो 25 इंटू 25 होता है 625, ज्यादा खर्चा हो गया adverse. S M Q minus A Q, standard mix quantity कितना है 1025, A Q 870, so 1025 minus 870 into standard rate 25, so 1025 minus 870 into 25 ये आ जाता है 3875। अब सुनो एडवर्स फेवरेबल इसमें कैसे निकालते हैं, जो सोचा उससे ज्यादा हुआ एडवर्स, बट यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे देखो क्या है, हमने सोचा 1025 क्वांटिटी कंज्यूम होगा बट हमारा कम क्वांटिटी हुआ है, तो ये हो जाता है फेवरेबल, ये हो जाता है फेवरेबल, ध्यान में रखना। Clear everybody? सो मेरा यील्ड वेरिएंस 625 एडवर्स आएगा एंड मिक्स वेरिएंस 3875 फेवरेबल। मैं इसके लिए आप लोगों को एक थंब रूल भी लिखवा देता हूं जो मेरे नोट्स में भी मिल जाएगा कि अगर S Q is greater than S M Q तो फिर वो हुआ एडवर्स, एंड अगर S M Q is greater than A Q तो ये हुआ भाई S Q is greater than S M Q, sorry, तो ये हुआ फेवरेबल।
ये हुआ favourable. And S M Q is greater than A Q तो भी हुआ, ये हुआ फेवरेबल। तो देखो यहाँ पे ये फेवरेबल हुआ, यहाँ पे S Q was not greater than, uh, S M Q, it was less, तो इसके लिए हो गया वो एडवर्स। भाई इसका ऑपोजिट भी हो जाएगा ना, अरे बाबा S Q is greater than S M Q favourable, तो if it is less than S M Q तो क्या हो जाएगा adverse. S M Q is less than A Q तो क्या हो जाएगा एडवर्स। समझ में आ गया एवरीबॉडी? बोलो बोलो, टेल टेल, क्लियर है? हो गया ये सम, हो गया अपना पूरा का पूरा मटेरियल वेरिएंसेस। अब आप फॉर्मूला से देख लो एक बार, वापस से मेरा ये लेक्चर सुन लो एक बार चाहिए तो स्पीड पे, and you will be able to easily solve any question. मैं तो आपको बोल रहा हूं कि लिख के एक बार पूरा का फॉर्म, पूरा का पूरा फॉर्मूला खुद रीजनरेट कर लो, मजाक नहीं कर रहा हूं, पूरा का पूरा फॉर्मूला खुद रीजनरेट कर लो खुद, जैसे मैंने यहाँ पे तुम लोगों के लिए बनाया है ना, वैसे तुम लोग भी पूरा का पूरा ये यहाँ पे बना लो, ये पूरा का पूरा बना लो, so that you are very very clear. तो ये देखो इधर मटेरियल वेरिएंसेस, और, और, और जो मैंने आपको बोला था ना S M greater than A M, तो कब क्या फेवरेबल, कब क्या ये है, सब आ गया यहाँ पे, ये S M Q, S M Q, clear. Standard mix quantity, standard mix quantity, actual quantity, सब आ गए। कैसा लगा आपको session? Do let me know in the comments guys, तो एक मोटिवेशन मिलेगा और वीडियो बनाने को, क्योंकि मेरा प्लान है खाली मटेरियल नहीं, labour, fixed overhead, variable overhead, सारे के ऐसे वीडियोस बनाओ सो that exam time पे या जब भी, भी आपको टाइम मिले फटाफट ये शॉर्ट वीडियोस देखे, हो गया अपना काम, शॉर्ट वीडियोस देखे, हो गया अपना काम। क्या बोलता है पब्लिक? डन। चलो इसी के साथ होता है ये क्वेश्चन मॉड्यूल का कंप्लीट, इसी के साथ होता है मेरा मटेरियल वेरिएंसेस कंप्लीट। अगर मेरे को बोलना हो तो material cost variance, standard material cost which is standard quantity into standard rate minus actual material cost which is actual quantity into actual rate. इसको दो पार्ट में डिवाइड किया, material price variance and material usage variance. Material price variance क्या होता है? Standard rate minus actual rate into actual quantity. And material usage variance क्या होता है? Standard quantity minus actual quantity into standard rate. Clear है? अच्छा, मटेरियल यूजेज वेरिएंस के बाद इसको सब डिवाइड करने में लोगों को डर लगता है, बट अब अपने को नहीं लगेगा। अपने को पता है S Q minus S M Q इधर कर लिया, इधर प्लस एस एम क्यू कर लिया, माइनस ए क्यू, दोनों में मल्टीप्लाई है तो स्टैंडर्ड रेट ही होने वाला है। ये हो गया यील्ड वेरिएंस, या जिसको अपन बोल सकते हैं सब यूजेज, और ये हो गया mix variance. Clear everybody? Done and dusted with this session. Waiting for your comments for more such videos. चलो bye, take care, keep smiling. नीचे टेलीग्राम पे, टेलीग्राम का लिंक है कमेंट पे, ज्वाइन कर लेना so that you get all the notes. Bye.